Hello everyone, welcome to my channel. So guys, आज की वीडियो में हम सीखेंगे इस डिज़ाइनर कुर्ती की कटिंग स्टिचिंग बहुत ही आसान तरीके से step by step. So guys, ये फुल सूट मैंने चार मीटर प्लेन फैब्रिक से बनाया है। इसके ऊपर हमने कॉटन लेस से डिज़ाइनिंग की है। सो कॉटन लेसेस आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है और ये कुर्ती डिज़ाइन भी बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है इंस्टाग्राम पर। तो इंस्टाग्राम पर मुझे बहुत ही रिक्वेस्ट आ रही थी, आप इस कुर्ती का ट्यूटोरियल दीजिए, स्पेशली ये नेकलाइन, क्योंकि इसका जो नेक है वो हाफ कॉलर है, फ्रंट में ये लेस से डिज़ाइनिंग की है। सो गाइज़, इस कुर्ती के साथ आप अफगानी शलवार बना सकते हैं या फिर इस तरह की स्ट्रेट पैंट भी बना सकते हैं। सो, मेरे क्लाइंट के हिसाब से मैंने स्ट्रेट पैंट बनाया है, आप चाहे तो अफगानी शलवार बना लीजिए। तो उम्मीद करूंगी आगे आपको ये वीडियो पसंद आएगी और आप इसको लाइक ज़रूर करेंगे, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। अब देखिए स्क्रीन पर यहाँ हमारी कुर्ती का मेजरमेंट आप देख सकते हैं, बिल्कुल सिंपल रेगुलर जो मेजरमेंट होता है कुर्ती का। तो ये फुल सूट बनाने के लिए मैंने चार मीटर निदा फैब्रिक लिया है। सो गाइज, ये वही फैब्रिक है जिसमें मोस्टली रेडीमेड अबाया मिलते हैं, तो काफ़ी हैवी और थिक फैब्रिक होता है। इसके बाद मैंने छः मीटर फ्लावर लेस ली है। इसके बाद छः मीटर ही हमने ये स्ट्रेट लेस ले ली है। सो इसके ऊपर छोटे छोटे से सीक्वेंस लगे हुए हैं जिससे काफ़ी ज़्यादा ये डिज़ाइनर लुक दे रहा है। तो कम से कम हमारी ये छः मीटर यूज़ होगी। इसके बाद तीन मीटर मैंने बॉर्डर ले लिया है जो हमारे दामन, स्लीव और पैंट की मोरी में लगेगा। सो ये भी हमारा कॉटन में है। अब देखिए सबसे पहले हम अपनी सिंपल कुर्ती और सिंपल स्लीव की कटिंग कर लेंगे। यहाँ पर जो कुर्ती की लेंथ है वो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने इसकी कटिंग 42 इंच पर की है, 5 इंच का नीचे बॉर्डर आ जाएगा, तो लगभग हमारा 45 इंच के अराउंड कुर्ती की रेडी लेंथ हो जाएगी। सो यहाँ पर लेंथ जो है वो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद देखिए शोल्डर मैंने साढ़े सात इंच लिया है, नॉर्मल से आधा इंच ले लेंगे क्योंकि ये कॉलर नेक है। अब सात इंच हमारा आर्म होल है, टेन इंच पर बस्ट है, साढ़े आठ इंच पर कमर है और साढ़े दस इंच पर हमारा हिप और दामन है। इसके बाद आगे की तरफ हमने मार्जिन छोड़ते हुए इसकी कटिंग कर ली है और साथ ही मैंने ये स्लीव कट की है, आर्म होल दस इंच पर कट किया है एंड स्लीव की जो मोरी है वो अभी मैंने यहाँ पर नौ इंच पर ली है, बट जो बॉर्डर है वो कम पड़ गया था इसलिए मैंने इसको स्ट्रेट कर दिया है। अब देखिए हमने नेक की कटिंग करनी है, तो नेक की जो चौड़ाई है वो यहाँ से तीन इंच लेंगे और जो बैक नेक की लेंथ होगी वो कम से कम पौन इंच ले लेंगे। तो यहाँ से एक या पौन इंच पर लेंथ में मार्क करेंगे। इसके बाद हल्की सी गोलाई दे देंगे। अब देखिए फ्रंट नेक की जो लेंथ है वो हम तीन इंच लेंगे, तो यहाँ से हमने नीचे की तरफ तीन इंच पर मार्क करना है और इस तीन इंच के मार्क को आगे भी कर लेना है इस तरह से। इसके बाद हमने इसमें गोलाई दे देनी है, तो ये जो गोलाई है वो कुछ इस तरह से आएगी। अब सबसे पहले हमने बैक नेक की कटिंग कर लेनी है, तो यहाँ से गोलाई लेते हुए आधा इंच पर हमने सीधा कट करना है जहाँ तक हमारी कंधी स्टिच होगी। तो कुछ इस तरह से देखिए हमने आधा इंच बिल्कुल सीधा कट किया है। अब बैक वाला जो पार्ट है इसमें से निकाल देंगे एंड फ्रंट वाले पार्ट के लिए जो नेक की हमने मार्किंग की थी इसकी कटिंग कर लेंगे। सो ये हमारा फ्रंट का पार्ट हो जाएगा और इसी में हम आर्म होल की एक्स्ट्रा कटिंग भी कर लेंगे। तो ये हमारा फ्रंट आर्म होल होगा।
यानी जिसमें हम फ्रंट नेक बनाएंगे। अब इसका जो सेंटर है नेक का, इसमें हम छोटा सा एक कट लगा लेंगे, तो ये सेंटर नॉच होगा। इसके बाद इसको हमने सीधी तरफ रख लेना है और ये हमारा सेंटर नॉच का मार्क है। अब देखिए हमने पेस्टिंग कैनवास ली है, इसको हाफ में फोल्ड कर लेंगे। तो इसकी जो चौड़ाई है फोल्ड करने के बाद लगभग तीन इंच लेना है और इसकी जो लेंथ है वो कम से कम साढ़े पाँच इंच लेंगे। इसके बाद देखिए यहाँ से बंद वाली साइड से आगे की तरफ हमने डेढ़ इंच पर मार्क करना है और नेक की जो लेंथ है वो मैं चार इंच ले रही हूँ, आप साढ़े चार इंच भी ले सकते हैं अगर आप ज़्यादा हैवी साइज़ बना रहे हैं। अब जितना भी आपने लेंथ लिया है उसका हाफ कर लेना है, तो मेरा दो इंच आया है। सो ये सिर्फ हम आइडिया के लिए ले रहे हैं। अब जहाँ से हमारा दो इंच आया है यहाँ से हम लगभग दो इंच पर आगे की तरफ एक मार्क कर लेंगे इस तरह से। अब ऊपर से देखिए यहाँ मिलाएंगे, उसके बाद नीचे आधा इंच में और बढ़ा लूँगी और नीचे की तरफ गोलाई दे देंगे। तो यहाँ से मैंने नीचे की तरफ आधा इंच और बढ़ा लिया है। इसके बाद इसकी कटिंग कर लेंगे। अब मैं आपको दिखा देती हूँ अंदर का जो पीस है इसकी लेंथ चार इंच है, ऊपर से डेढ़ इंच है और यहाँ से लगभग हमारा सवा दो इंच है। अब यहाँ हमने एक्स्ट्रा छोड़ते हुए बुकरम कट करनी है, लगभग हमने पौन इंच छोड़ते हुए नेक की शेप में इसको कट कर लेना है। इसके बाद इसको हम फैब्रिक पर पेस्ट करेंगे। आप चाहें तो इसे सिलाई से भी चिपका सकते हैं, बट मैं इस पर आयरन करके आधा इंच कपड़ा छोड़ दूंगी और फिर ये आयरन से ऊपर की तरफ फोल्ड कर दूंगी। अब इसके हमने सेंटर में एक नॉच लगा लेना है। इसके बाद हमने कुर्ती को हाफ में फोल्ड करना है और ये जो हमने नेक बनाया है इसको भी हाफ में फोल्ड करेंगे। अब इसको कुर्ती का जो नेक है इसके नीचे हमने कुछ इस तरह से रख देना है। लगभग मैंने आधा इंच ऊपर की तरफ निकाल कर इस तरह से इसकी गोलाई दे दी है। अब देखिए सिंपली हमारा जो ये कैनवास नेक है इसको नेक के ऊपर रखेंगे। दोनों की गोलाई बिल्कुल बराबर हो गई है इस तरह से। अब यहाँ अंदर की तरफ से हमने सिलाई लगा देनी है। सिलाई लगाने के बाद क्वार्टर इंच फैब्रिक छोड़ते हुए हमने कट कर देना है और थोड़ी थोड़ी दूरी पर ये नॉचेस लगा देने हैं। अब इस नेक को हम रॉन्ग साइड में टर्न कर देंगे। टर्न करने के बाद आप आयरन भी कर सकते हैं या फिर मेरी तरह यहाँ पर एक बड़ी चाल करके सिलाई लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दी, ये हमारा नेक जो है वो सिक्योर हो गया है। इसके बाद इसको देखिए मैंने हाफ में फोल्ड कर लिया है। तो जब मैंने नेक बनाया था तब मैंने इसका सेंटर क्रीज बना ली थी हाफ में फोल्ड करके, तो अब ये सेंटर क्रीज यहाँ बन गई है। अब हमने नेक के लिए जो मार्किंग करनी है, यानी जहाँ पर हमने लेसेस लगाने हैं उसकी मार्किंग हम पहले ही कर लेते हैं। तो ऊपर हमने इंच टेप रखना है और अपनी कमर की लेंथ पर मार्क कर लेनी है। तो यहाँ पर मैंने 16 इंच पर मार्क किया है। अब यहाँ से हमने लगभग 11 इंच पर एक मार्क करना है। तो आप इस मार्क को 10 से 11 इंच पर कर सकते हैं। इसके बाद हमने यहाँ से आगे की तरफ साढ़े चार इंच पर मार्क करना है। अब देखिए लेस लगाने के लिए जो हमने शेप बनानी है वो हम फ्री हैंड से बनाएंगे। तो ये 16 इंच वाले मार्क को हमने 11 इंच पर इस तरह से मिलाते हुए यहाँ तक लाना है। उसके बाद हमने यहाँ नेक की तरफ लेकर जाना है। तो बस ये जो शेप है ये बन चुकी है। अब दूसरी तरफ भी हमने ये मार्किंग कर लेनी है। तो यहाँ पर मैं इंची टेप इस तरह से रखूँगी और दूसरी साइड में फोल्ड करते हुए ये मार्क इधर ले लूँगी। तो दोनों साइड में ये मार्क आ गए हैं। अब इस साइड में भी हमने ये शेप दे देनी है। अब देखिए इधर भी हमने बिल्कुल वही शेप देनी है इस तरह से। इसके बाद मैं आपको बता देती हूँ लेस हमारी कहाँ कहाँ किस तरह से आएगी। सो मेरे पास जो स्ट्रेट लेस है वो बिल्कुल सीधी है, तो कुछ इस तरह से है। अब जब मैं इसको यहाँ गोलाई में लगाऊंगी तो इसमें थोड़ी थोड़ी सी पिंटक्स आएंगी जो बिल्कुल अच्छी नहीं लगेंगी। अगर आपके पास कोई ऐसी लेस है जो गोलाई में आसानी से घूम जाती है तो आप वो यहाँ लगा सकते हैं, बट मैं इसको यहाँ पर नहीं लगाऊंगी। यहाँ पर मैं यही लेस लगाऊंगी जो मेरे पास ये फ्लावर लेस है। सो ये बहुत आसानी के साथ इस तरह से घूम रही है। तो यहाँ पर मैं इस तरह से एक टुकड़ा कट करके इस तरह से लगा लूँगी। इसके बाद हमने ये जो लेस है यहाँ नेक से लगाना स्टार्ट करना है कुछ इस तरह से, और जहाँ हमने मार्किंग की है उसको फॉलो करते हुए बस इस लेस को घुमाना है। सो गाइज़, अगर आप प्रोफेशनली सिलाई करते हैं तो आप इस तरह से पहले भी लगा सकते हैं, बट अगर आप बिगिनर हैं तो इस लेस को कॉलर नेक बनाने के बाद ही लगाएं। तो मैं ये लेस जो है वो बाद में लगाऊंगी क्योंकि जो बिगिनर्स हैं वो कंफ्यूज हो जाते हैं, तो इसलिए पहले हम कॉलर बना लेंगे। तो कॉलर बनाने के लिए पहले हम अपनी कंधियाँ ज्वाइन कर लेंगे। तो हमने बैक नेक पर ये फ्रंट नेक रखकर इस तरह से हाफ इंच कंधी सिल ली है। इसके बाद हम अपने नेक की गोलाई लेंगे। तो यहाँ से इसको हाफ में फोल्ड कर लेना है और नेक की लेंथ ले लेंगे। तो देखिए इस नेक की जो लेंथ है वो साढ़े छः से सात इंच आ सकती है। ये हाफ कॉलर है यानी फुल कॉलर नहीं है, तो ज़्यादा बड़ी कॉलर नहीं होगी। सो मेरे मेजरमेंट में सात इंच आई है। अब सात इंच की हमने कॉलर कट करनी है, जिसके लिए मैंने पेस्टिंग कैनवास ले ली है। इसको हाफ में फोल्ड कर लिया है। इसकी चौड़ाई चार इंच है और लंबाई कम से कम आठ इंच है। अब यहाँ से आगे की तरफ हमने तीन इंच पर मार्क करना है। इसके बाद हमने इसको आगे की तरफ गोलाई में घुमाते हुए ऐसे ही मार्क कर लेना है। तो बिना किसी मेजरमेंट के मैंने ये गोलाई का मार्क किया है इस तरह से। अब पीछे से हमने कॉलर की जो लंबाई है उसको चेक करते हुए यहाँ पर मार्क कर देना है। तो हमारी जो कॉलर है वो सात इंच आई थी, तो मैंने यहाँ पर सात इंच पर मार्क कर दिया है। अब कॉलर की जो चौड़ाई है यानी ऊंचाई है वो एक से पौन इंच आप ले सकते हैं। मैं एक इंच की चौड़ी कॉलर बना रही हूँ तो मैंने एक इंच पर मार्क कर दिया है इस तरह से। अब इसको हमने अच्छे से शेप दे देना है। इसके बाद आगे की तरफ ये हल्की सी गोलाई दे देनी है। तो ये हमारी कॉलर की मार्किंग हो चुकी है। इसके बाद हमने इसकी कटिंग कर लेनी है। कटिंग करते हुए फिनिशिंग का ध्यान रखें, यानी कैनवास पर कटिंग के जो छोटे-छोटे कट होते हैं वो बिल्कुल नहीं आने चाहिए। इक्वली हमारी ये कैनवास जो है वो कट होनी चाहिए। तो लीजिए हमारी कॉलर भी कट हो चुकी है। अब देखिए कॉलर को हमने फैब्रिक के ऊपर आयरन से पेस्ट कर लेना है। तो यहाँ पर इस तरह से रखेंगे और आयरन से हमने ये वाला जो इस साइड का फैब्रिक है ये भी चढ़ाते हुए आयरन कर लेना है। बाद में एक्स्ट्रा फैब्रिक जो है वो हम कट करके निकाल देंगे।
अब इसको हमने हाफ में फोल्ड कर देना है। तो देखिए यहाँ पर फैब्रिक इतना लेना है कि ये हाफ में आसानी से आ जाए। तो इतना हमने फोल्ड करने के बाद अब अंदर की तरफ से सिलाई लगा दी है। तो जहाँ से हमने सिलाई लगाई है उसके बाद क्वार्टर इंच फैब्रिक छोड़ते हुए कट कर देंगे। कट करने के बाद इसमें छोटे-छोटे हमने नॉचेस लगाने हैं। तो ये अंदर की तरफ जो गोलाई वाला पार्ट है यहाँ पर हमने सिलाई लगाई है, यहीं पर हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करना है। अब जिधर से हमारी कॉलर खुली हुई है यानी ओपन है, यहाँ से हम क्वार्टर इंच फैब्रिक छोड़ते हुए कट कर देंगे। अगर आप बिगिनर हैं तो आप क्वार्टर इंच से थोड़ा और एक्स्ट्रा ले सकते हैं। एंड जिस साइड में हमने सिलाई लगाई है ये देखिए यहाँ पर हमने छोटे-छोटे कट लगा लिए हैं। कट लगाने के बाद इसको सीधी तरफ इस तरह से टर्न करेंगे एंड उसके बाद अब हमने इस पर अच्छे से आयरन कर लेनी है ताकि जो फैब्रिक है वो अच्छे से सिक्योर हो जाए इस तरह से। सो गाइज़ ये फ्लैट कॉलर है। सो फ्लैट कॉलर जो है उसका लुक जो है वो कुछ इस तरह से आता है, ये देखिए। इसके बाद अब हमने इसको कुर्ती पर लगाना है। तो उसके लिए कुर्ती का जो बैक नेक है उसके सेंटर में मार्क करेंगे और कॉलर के सेंटर में भी मार्क कर लेंगे। अब कॉलर को हम कुर्ती के रॉन्ग साइड में रखकर सेंटर से सेंटर मैच करेंगे। इसके बाद यहाँ साइड से पकड़ते हुए हमने चेक कर लेना है कॉलर हमारी बराबर है, कहीं से कम ज़्यादा नहीं है। सो बस इसको रॉन्ग साइड में रखकर हमने ऐसे सिलाई लगा दी है। इसके बाद हमने इसको सीधी तरफ टर्न करके कवर करते हुए एक सिलाई लगा देनी है। तो जितना भी हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है ये वाला, इसको अंदर की तरफ कवर करते हुए हमने सिलाई लगा देनी है। तो कॉलर हमारी सीधी तरफ आ चुकी है। सिलाई हमने यहाँ पर फिनिशिंग से लगानी है। तो सिलाई लगाने के बाद आप देख सकते हैं हम कितनी परफेक्ट हमारी ये कॉलर लगी है। इसके बाद अब हमने इससे लेस से डिज़ाइनिंग करनी है। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कॉलर है वो कुछ इस तरह से रहेगी। अब इसको हमने ओपन करके इस तरह से रख लेना है। इसके बाद जो हमने मार्किंग की थी, I hope आपको अच्छे से दिख रही होगी। सो ये जो मार्किंग है मैंने बहुत ही हल्के हल्के की है। अब जो हमने लेस का पीस कट किया था वो पहले यहाँ रख कर स्टिच कर देना है। इसके बाद अब हमने दूसरी लेस लेनी है और जहाँ से हमारी कंधी का जॉइन है वहाँ रखकर हमने सिलना स्टार्ट करना है। तो इसकी रॉन्ग राइट साइड अच्छे से देखनी है और उसके बाद इस तरह से अपनी लेस को सेट करते हुए उसी मार्किंग को हम फॉलो करेंगे जो मार्क हमने अभी किया था। तो यहाँ से ये लेस जो है कुछ इस तरह से आ जाएगी, इस तरह से। सो गाइज़ अगर आप चाहें तो कॉलर पे भी लेस लगा सकते हैं। सो जो स्ट्रेट लेस है वो आप कॉलर बनाते हुए भी बना सक लगा सकते हैं या फिर कॉलर लगाने के बाद भी इस तरह से ये लेस लगा सकते हैं। बट ये लेस मैं कॉलर पे बिल्कुल नहीं लगाऊंगी। सो इस ये जो फ्लावर लेस है इसी को मैं बैक नेक की तरफ घुमाते हुए कंप्लीट कर दूंगी। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए लेस मैंने इस तरह से लगा ली है और जो ये लेस है ये मैंने पीछे भी घुमा दी थी।
एक कंधी से स्टार्ट की थी और यहीं लाकर मैंने इस लेस को एंड कर दिया था। तो दो सिलाई के साथ मैंने ये लेस लगाई है क्योंकि ये इसमें फ्लावर हैं, बाकी ज़्यादा मैंने इस पर सिलाइयाँ नहीं की हैं। तो ये देख सकते हैं आप, बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल सा लुक आया हमारा बैक साइड में भी लगाने के बाद। इसके बाद यहाँ से इसका जो गैप है नेक से यहाँ तक दस इंच है और सेंटर से ये लगभग साढ़े आठ इंच है और शोल्डर से नीचे तक जो हमने मार्क किया था ग्यारह इंच पर, वो अब हमारा साढ़े दस इंच बचा है क्योंकि आधा इंच हमारा कंधी में सिल गया है, तो यहाँ से ये साढ़े दस इंच है। इसके बाद देखिए अब हमने इसके दामन में बॉर्डर और लेसेस लगा लेनी है। तो सिंपली दामन फोल्ड करने के बाद हम बॉर्डर लगा देंगे और उसके ऊपर से ये लेसेस इस तरह से स्टिच कर देंगे। सो ये इस तरह से हमारे जो दोनों दामन है वो रेडी हो जाएंगे। ये देख सकते हैं आप, फ्रंट और बैक का जो दामन है वो मैंने बिल्कुल एज it is रखा है। इसी के साथ हमने ये जो स्लीव है वो भी रेडी कर ली है। सो गाइस बॉर्डर कम पड़ गया था इसलिए मैंने स्लीव की चौड़ाई कम कर दी है और इसको सिंपल स्ट्रेट बना दिया है। अब स्लीव में फिटिंग लगाने के बाद हमने कुर्ती में फिटिंग लगानी है और दोनों स्लीव लगाकर इसके जो स्लिट्स हैं वो फोल्ड कर देने हैं। आप चाहें तो कंधी जॉइंट करने के बाद स्लीव लगा सकते हैं, देन उसके बाद फिटिंग और इसके स्लिट्स फोल्ड कर सकते हैं। तो लीजिए दोनों स्लीव हमारी लग चुकी हैं। अब मैं आपको दिखा देती हूँ जो इसकी पैंट है वो मैंने पूरी तरह से स्टिच कर ली है, बस इसमें फिटिंग नहीं लगाई है। तो यहाँ पर जो इसकी मोरी है वो मैंने फोल्ड कर ली है और जो पैंट की लेंथ है वो मैंने बॉर्डर के हिसाब से कम रखी है, यानी जितना हमें बॉर्डर निकालना था उसके हिसाब से मैंने उतनी ही लंबाई कम कर ली है। तो देखिए पाँच इंच का मेरा बॉर्डर है तो बॉर्डर पाँच इंच का आ जाएगा और ऊपर की तरफ थर्टी सेवन इंच की लेंथ पर हमारी ये पैंट रेडी हो जाएगी। तो बॉर्डर लगने के बाद इसकी जो लंबाई है वो पाँच इंच बढ़ेगी। अब देखिए जो इसकी मोरी है वो मैंने आधा इंच फोल्ड कर ली है। इसके बाद हमने यहाँ पर ये बॉर्डर रखना है, तो बॉर्डर की जो लेंथ है वो मैं मार्क कर लूँगी। तो यहाँ पर बॉर्डर की जो लेंथ है वो हमने पाँच इंच मार्क किया है और पाँच इंच की लंबाई पर ही मैंने स्लीव और दामन पर ये बॉर्डर लगाया है और बिल्कुल इसी तरह से लगाया है जैसा मैं आप आपको दिखा रही हूँ पैंट में। तो ये एक्स्ट्रा जो नेट है इसको या तो कट कर देंगे या एक इंच छोड़ते हुए इस तरह से फोल्ड कर देंगे। अब हमने बॉर्डर के ऊपर पैंट रखनी है और पैंट के ऊपर ये लेस रखनी है। सो इस तरह से बॉर्डर और लेस के बीच में हमारा पैंट की जो मोरी है वो आ जाएगी और यहाँ पर ऊपर नीचे सिलाई लगा देंगे। एंड इसके बाद हमने डेढ़ से दो इंच का गैप देते हुए ये फ्लावर लेस रखकर स्टिच कर देना है। तो देखिए दोनों मोरी को मैंने इसी तरह से तैयार करने के बाद अपनी पैंट में फिटिंग लगा दी है और इसी के साथ हमारी जो पैंट है वो स्टिच हो चुकी है। सो गाइज़ इस पैंट की वीडियो मैं अपने चैनल पर कई बार डाल चुकी हूँ। अगर आपको लिंक चाहिए तो आप पिन कमेंट, डिस्क्रिप्शन बॉक्स और एंड स्क्रीन चेक कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ अब तक आपने इस वीडियो को लाइक कर दिया होगा। Thanks for watching.